हिलसा कोर्ट परिषद स्थित शिव मंदिर में कार्तिक माह को लेकर महीनों दिन सुबह सुबह महिलाएं कर रही थी पूजा। आपको बता दें कि हिंदुओं में अनेक पर्वों में से एक कार्तिक माह है, जहां महिलाएं बिना लहसुन प्याज यहां तक के महिलाएं कई फलहार यानी फल खाकर रहती है और कार्तिक माह में प्रतिदिन सुबह सुबह स्नान ध्यान कर मंदिरों में पूजा अर्चना करती है और अपने परिवार की सुख शांति की कामना करती है। या इसके साथ अगर उनकी मन चाहा इच्छा होती है वो मांगने का काम करती है ताकि उनकी मन इच्छा पूर्ण हो। आपको बताते चले कि हिलसा शहर के कई मंदिरों में कार्तिक माह को लेकर भीड़ लगी रहती थी, लेकिन हिलसा कोर्ट परिषद स्थित मंदिर में भी श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ इकट्ठा रहती थी। पुजारी शंकर पांडे कहते हैं कि महीनों दिन चलने वाला यह कार्तिक माह बड़ा ही अनोखा होता है। आप खुद सुनिए। महिलाएं पूजा अर्चना कर रही है मंदिर में, किसके लिए?
कार्तिक पूजा अभावना सब करते हैं जेठान पूजा भी लगले।
तो सिर्फ आज के लिए कि प्रतिदिन कर रही है?
नहीं ये भर महीना तक होता है बाकी पाँच दिन और पूर्णिया बच रहा है सोमवार को समाप्त हो जाएँगे।
पुजारी आप हैं?
जी हाँ मंदिर के पुजारी हैं।
क्या नाम हुआ?
और उमेश सिंह बाबा नाम से ऐसे प्रसिद्ध है। तो थोड़ा सा एक पर से पूछ ले।
आप बताइए, मंदिर में अभी भीड़ लगी है,
कार्तिक महीना महात्म होता है उनको है जो पूजा पाठ है तुलसी जी का होता है पूरे महीने।
क्या नाम हुआ?
हमारा नाम हुआ शंकर पांडे।
शंकर पांडे।